प्रेग्नेंट होना गर्भवती महिला के लिए जहां एक ओर बहुत ज़्यादा सुखद पल देने वाला होता है, वहीं दूसरी ओर आपको कई सारी समस्याओं का सामना भी करना पड़ता है। इन्हीं समस्याओं में से एक है प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के शरीर में ऐमिनियोटिक फ्लूइड की मात्रा ज़्यादा होना, यानी कि पानी की मात्रा ज़्यादा बढ़ जाना। क्योंकि फ्रेंड्स, कई बार प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के गर्भ में ऐमिनियोटिक फ्लूइड की मात्रा ज़्यादा होने से, यानी कि आपके गर्भ में पानी की मात्रा बढ़ जाने की वजह से समय से पहले बच्चे की मृत्यु होने का खतरा भी बना रहता है। इसीलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के शरीर में ऐमिनियोटिक फ्लूइड की मात्रा ज्यादा क्यों बढ़ जाती है, ऐसा क्यों होता है, इसके पीछे क्या कारण है और शरीर में पानी की मात्रा ज्यादा होने से गर्भ में पल रहे बच्चे पर क्या असर पड़ता है, क्या ये नॉर्मल है या फिर गर्भ में पल रहे बच्चे के लिए कोई बड़ा खतरा। इन सारी बातों को विस्तार से जानने के लिए आप वीडियो में अंत तक बने रहें और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान कई बार कुछ गर्भवती महिलाओं के घर में ऐमिनियोटिक फ्लूइड की मात्रा ज्यादा बनने लग जाती है और यह वही तरल पदार्थ होता है जो कि गर्भ में आपके बच्चे को चारों तरफ से घिरे रहता है और इसी तरल पदार्थ के कारण ही गर्भ में बच्चा पूरी तरह से सेफ होता है। प्रेगनेंसी के चौंतीसवें सप्ताह से लेकर छत्तीसवें सप्ताह तक गर्भवती महिला के शरीर में पानी की मात्रा तेजी से बढ़ जाती है, लेकिन जैसे ही आपका डिलीवरी का समय नजदीक आता है तो धीरे-धीरे करके इस पानी की जो मात्रा है वो कम होने लग जाती है। प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के शरीर में ऐमिनियोटिक द्रव की मात्रा जब तक संतुलित मात्रा में है तब तक गर्भ में पल रहे बच्चे और गर्भवती महिला को किसी भी तरह का कोई भी नुकसान नहीं होता है। लेकिन कई बार प्रेगनेंसी के दौरान आपके शरीर में पानी की मात्रा जरूरत से ज्यादा बढ़ने से यह गर्भ में पल रहे बच्चे के लिए काफी हद तक हानिकारक हो सकता है। तो फ्रेंड्स, अब हम जानते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान अगर किसी गर्भवती महिला के शरीर में ऐमिनियोटिक फ्लूइड यानी कि पानी की मात्रा ज्यादा हो गई है तो उसे कैसे पता चलेगा, यानी कि पानी की मात्रा ज्यादा बढ़ने पर शरीर में क्या-क्या लक्षण दिखाई देते हैं। सबसे पहला लक्षण है प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के शरीर में यदि ऐमिनियोटिक फ्लूइड यानी कि पानी की मात्रा जरूरत से ज्यादा बढ़ गई है तो ऐसी कंडीशन में आपका पेट और गर्भाशय जरूरत से ज्यादा बढ़ जाता है। दूसरा लक्षण है प्रेगनेंसी के दौरान अगर गर्भवती महिला के शरीर में पानी की मात्रा बढ़ गई है यानी कि जरूरत से ज्यादा बढ़ गई है तो ऐसी कंडीशन में आपको लगातार आपके पेट में दर्द और ऐंठन की समस्या होती रहती है, जो कि काफी सारी दवाइयां इस्तेमाल करने के बाद भी ठीक नहीं होती है। तीसरा लक्षण है प्रेगनेंसी के दौरान आपके शरीर में पानी की मात्रा ज्यादा होने की वजह से कई बार डिलीवरी होने से पहले ही आपको लेबर पेन आना शुरू हो जाते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपके शरीर में ऐमिनियोटिक फ्लूइड यानी कि पानी की मात्रा जरूरत से ज्यादा बढ़ गई है तो इन तीन लक्षणों की मदद से आप इसे पता कर सकते हैं और समझ सकते हैं। इसके बाद अब हम बात करते हैं कि प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के शरीर में पानी की मात्रा क्यों बढ़ जाती है, इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं। सबसे पहला कारण है प्रेगनेंसी के दौरान गर्भ में पल रहा बच्चा ऐमिनियोटिक द्रव को पहले तो निगल लेता है और कुछ समय के बाद उसे बाहर निकाल देता है। तो ऐसी कंडीशन में आपके गर्भ में एमनियोटिक फ्लूइड की मात्रा संतुलित मात्रा में बनी रहती है। लेकिन अगर किसी कारणवश या फिर आपके गर्भ में पल रहे बच्चे को कोई दिक्कत होने की वजह से अगर वो पानी को निगल नहीं पाता है तो इससे गर्भ में पानी की मात्रा बढ़ जाती है, जो कि गर्भ में पल रहे बच्चे के लिए काफी बड़ा खतरा पैदा कर सकती है। दूसरा कारण है कि अगर प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के ब्लड में शुगर की मात्रा ज्यादा है तो ऐसी कंडीशन में भी आपके शरीर में पानी की मात्रा बढ़ जाती है। और ऐसा तभी होता है कि अगर प्रेगनेंसी से पहले या प्रेगनेंसी के दौरान आपको डायबिटीज हो तो। तीसरा कारण है कि प्रेगनेंसी के दौरान अगर आपके घर में जुड़वा बच्चे हैं तो ऐसी कंडीशन में भी आपके घर में पानी की मात्रा ज्यादा बढ़ने लग जाती है, क्योंकि ऐसी कंडीशन में एक बच्चे तक तो ब्लड की मात्रा अच्छे से पहुंच जाती है, वहीं दूसरे बच्चे तक ब्लड ठीक से नहीं पहुंच पाता है, जिससे एमनियोटिक फ्लूइड आपके घर में ज्यादा बनने लग जाता है। चौथा कारण है प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के प्राइवेट पार्ट में लगातार इन्फेक्शन होने की वजह से भी आपके गर्भ में एमनियोटिक फ्लूइड की मात्रा बढ़ जाती है। तो फ्रेंड्स, अगर प्रेगनेंसी के दौरान आपके शरीर में पानी की मात्रा बढ़ रही है तो ये कुछ लक्षण है जो कि मैंने आज के वीडियो में आपको बनाए हैं। इन्हें समझकर आप पता कर सकते हैं कि आपके शरीर में पानी की मात्रा ज्यादा है, कम है या संतुलित मात्रा में। और फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान गर्भवती महिला के शरीर में पानी की मात्रा कम या ज्यादा होने के पीछे क्या वजह होती है, क्या कारण होते हैं, ये भी मैंने आपको क्लियरली बता दिए हैं। तो फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी के दौरान प्रत्येक गर्भवती महिला को अपने शरीर में आ रहे हर एक छोटे बड़े बदलाव को ठीक से समझना चाहिए और किसी भी बदलाव में थोड़ा सा भी डाउट होने पर आपको तुरंत ही अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए, जिससे कि आपको जरूरी सलाह और सावधानियों के बारे में पता चल सके। अगर ये वीडियो में बताई गई बातें आपको अपने लिए यूजफुल लगती हैं, पसंद आती हैं, तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव्स में शेयर करना ना भूलें, जिससे कि इसका लाभ सभी उठा सकें। इसके साथ ही अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें और अपनी प्रेगनेंसी को अच्छे से एंजॉय करें। धन्यवाद।